Barabanki जिला अस्पताल की मनोरोग चिकित्सक डॉक्टर आरती यादव ने कहा, बीमारी को छुपाए नहीं, आपके अंदर क्या चल रहा है उसे पहचाने। झाड़ फूंक करने के बजाय सीधा जिला अस्पताल जाएं। जिला अस्पताल में इलाज के साथ साथ सभी दवाएं उपलब्ध हैं। अवसाद, चिंता, परेशानी होने पर मनोरोग चिकित्सक को अवश्य दिखाएं।
प्रायः देखा जा रहा है कि Barabanki सहित पूरे uttar pradesh और भारत में मानसिक जो बीमारी है उसके लक्षण बढ़ते जा रहे हैं। लोग अपनी बातों को अपने लोगों से कहने में परहेज कर रहे हैं, जो आत्महत्या से लेकर के और कोई बड़े कदम तक उठाने को आज लोग तैयार हो जाते हैं। मैं Barabanki में इस वक्त मौजूद हूँ, यहाँ के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में डॉक्टर आरती यादव के साथ। आप साइकेट्रिस्ट हैं और जो अवसाद है उसको लेकर के मैं उनसे कुछ बात करूंगा। डॉक्टर साहब, dainik bhaskar को ये बताइए कि Barabanki में जब से आप हैं आ, किस तरह के जो पेशेंट हैं वो आ रहे हैं, आते हैं या नहीं आते हैं?
हम्म
क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले यहाँ पर था, यहाँ पर पेशेंट मुझे दिखाई नहीं दिए, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
हम्म हम्म। देखिए, अभी भी लोगों में अ, मानसिक रोगों को लेकर के जागरूकता की कमी है। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि उनको जो लक्षण आ रहे हैं वो उस पर किसी प्रकार के जादू टोने का, भूत प्रेत का साया हो सकता है, या अगर उनको कोई लक्षण आ रहे हैं तो वो अक्सर इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं कि ये किसी प्रकार की बीमारी का हिस्सा हो सकता है। ऐसे में जब तक उन्हें ये जागरूकता नहीं होगी कि ये बीमारी है और इसके लिए इलाज के लिए आना चाहिए, तब तक इस तरीके के मानसिक रोग की ओ पी डी में आप लोगों को मरीजों की संख्या में कमी ही दिखाई देगी।
डॉक्टर साहब, जो कहा जाए कि डिप्रेशन है या मेंटल डिसऑर्डर है या एंजाइटी की प्रॉब्लम है, ये इस तरह के लोग जो आते हैं उसको आप लोग कैसे समझते हैं कि किसको क्या दिक्कत है, ये क्या इसके लिए काउंसलिंग वगैरह कैसे करते हैं?
ठीक है, देखिए सबसे पहले बात आती है कि हम लोग डायग्नोसिस बनाते हैं। हम लोग मरीज़ से बात करते हैं कि उसको क्या दिक्कत हो रखी है, किस प्रकार के उसमें लक्षण आ रहे हैं, पूरी हिस्ट्री टेकिंग का पार्ट होता है, उससे समझ आता है कि मरीज़ को किस प्रकार की बीमारी हो सकती है। ज़्यादातर मानसिक रोग इस प्रकार के होते हैं जिनमें खून की जांचें नॉर्मल आ रही होती हैं। आ, कुछ ही ऐसे रोग होते हैं जिसमें किसी तरीके की न्यूरो इमेजिंग टेक्निक में किसी तरीके का फाइंडिंग आ रही होती है। तो मानसिक रोगों का पता हम लोग मरीज़ से बात लगाकर बात करके, उसके घर वालों से उसके लक्षणों का पता करके इस तरीके से उसका डायग्नोसिस बनाते हैं। जब डायग्नोसिस बन जाती है तब डिपेंड करता है कि उसका ट्रीटमेंट किस तरीके का चलेगा। दो तरीके का ट्रीटमेंट होता है, या तो दवाइयों के साथ में ट्रीटमेंट करते हैं या काउंसलिंग के साथ में। आम भाषा में जिसको हम काउंसलिंग बोलते हैं, हम लोग थेरेपीज़ का नाम देते हैं।
जी।
तो अगर किसी को दवा की ज़रूरत है, बीमारी जो है वो सीवियर फॉर्म में है, तो इनिशियली दवा के साथ में, उसके बाद आगे जा कर के उसको काउंसलिंग करके इस तरीके के रोगों का उपचार किया जाता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, Barabanki में आप अभी काफ़ी समय से तो नहीं हैं, जो अवेयरनेस प्रोग्राम्स चलते हैं स्कूलों में, अभी आपसे मेरी ऑफलाइन बात हो रही थी, स्कूलों में क्या बच्चों में भी इस तरह के लक्षण हैं, आपको देखने को लगा है?
हम्म जी
आप किस तरह का आपको फील हुआ, क्योंकि आप लोग प्रोग्राम्स चलाते हैं?
जी जी बिल्कुल।
जी।
देखिए, जिला लेवल पे डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम चल रहा है सरकार की तरफ से। इसमें हम लोग स्कूलों में जा कर के बच्चों को और टीचर्स को में अवेयरनेस फैलाते हैं कि अगर सर्टेन सेट ऑफ सिम्टम्स आ रहे हैं तो ये एक मानसिक रोग हो सकता है। ये समझने की ज़रूरत है कि मानसिक रोग किसी भी उम्र में हो सकते हैं, बच्चों में भी मिलते हैं। उसके बाद जो एडोलेसेंट फेज़ आती है उसमें प्यूबर्टी के अराउंड पे हम लोगों को बच्चों में इस तरीके के रोगों की शुरुआत होती दिखती है। मानसिक रोग को जितनी जल्दी पकड़ा जाएगा उतना अच्छा उसका उपचार हो सकता है और पूरी तरीके से उसको ठीक किया जा सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए स्कूल्स के प्रोग्राम चलाए गए हैं। अगर स्कूल के लेवल पे बच्चे को आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा कि इसमें मानसिक रोग की संभावना है, वो हमारे पास आएगा, हम डायग्नोज करेंगे और ट्रीटमेंट करेंगे, तो आगे जाके बिना दवाइयों के साथ में एक हेल्दी लाइफ अपनी वो स्पेंड कर सकता है।
डॉक्टर साहब, देखा गया है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल आने से लोग परहेज़ करते हैं, वो सोचते हैं कि दवाएं नहीं हम मिलेंगी या डॉक्टर्स उस तरह से टाइम नहीं दे पाएंगे जिस तरह से प्राइवेट डॉक्टर देते हैं। क्या कहना है आपका उस पर?
देखिए, ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट सेटअप में भी क्वालिफाइड डॉक्टर्स बैठे हुए हैं और रोग के अनुसार जितना समय देना चाहिए मरीज़ को उतना समय भी दिया जाता है।
जी।
रही बात दवाइयों की, तो मरीज़ों के लिए जितनी भी दवाइयाँ ज़रूरी हैं वो सभी सरकारी अस्पताल में भी उपलब्ध कराई गई हैं सरकार की तरफ से। ज़्यादातर दवाइयाँ मरीज़ को जो चाहिए वो सब की सब अंदर से मिल जाती हैं, सरकार की तरफ से अस्पताल में उपलब्ध कराई गई हुई हैं। और हमारे ऐसे मरीज़ हमें मिलते हैं जो इन दवाइयों के साथ में पूरी तरीके से ठीक होते हैं, तो हम उनकी गुणवत्ता पे भी सवाल नहीं उठा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, एक आखिरी ये है कि क्या कहना चाहेंगी रोगियों से, रोगियों को क्या संदेश देना चाहेंगी?
हम्म। देखिए, रोगियों के लिए ये संदेश है कि अपने लक्षणों को पहचानिए। जो आपको लक्षण आ रहे हैं वो समझिए कि वो मानसिक रोग के लक्षण हैं और मानसिक रोग को पूरी तरीके से दवाइयों और थेरेपी की मदद से ठीक किया जा सकता है। इसके अलावा इनको रोका भी जा सकता है। अगर दिनचर्या अच्छी की जा रही है, नींद अच्छी की जा रही है, खान पान अच्छा किया जा रहा है, लोगों के सर्कल में रहा जा रहा है, सोशल सर्कल बना के रखा जा रहा है, स्क्रीन टाइम खास करके कम किया जा रहा है, तो इन रोगों को काफ़ी हद तक हम लोग रोक भी सकते हैं।
आ, कुल मिलाकर देखा जाए तो डॉक्टर साहब का ये कहना है कि अपने जो आपके अंदर चल रहा है उसको, उस व्यथा को अपने लोगों से कहिए, ज़रूरत पड़े तो डॉक्टर से मिलिए, बीमारी को छुपाइए नहीं, सरकारी अस्पताल ज़रूर आइए क्योंकि यहाँ पर आपका इंतज़ार हो रहा है। यहाँ पर दवाएं भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं। Barabanki से ब्यूरो प्रमुख आमिर अली, Dainik Bhaskar.